हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ lauki fry की recipe. थोड़ा सा अलग तरीके से हम इसे बनाएंगे, साउथ इंडियन तरीके से बनाएंगे, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनके ये तैयार होता है। तो देखिएगा एक बार वीडियो को लास्ट तक। चलिए हम बनाते हैं lauki fry. तो इसके लिए सबसे पहले हमें एक मसाला बना के तैयार करना है। तो एक जार में डालेंगे एक चौथाई कप मूंगफली, भुना हुआ मूंगफली है, छिलका हटा के ले लीजिएगा। एक चम्मच यहाँ पे हम तिल डाले हैं, चार यहाँ पे साबुत लाल मिर्ची और थोड़े से लहसुन की कलियाँ। और अब हम इसे पीस लिए हैं, बिना पानी डाले आपको पीसना है और थोड़ा सा इसे मोटा ही रखना है, एकदम से महीन नहीं कीजिएगा। और अब हम बनाएंगे सब्जी। तो इसके लिए गैस पे कढ़ाई चढ़ाए हैं, इसमें डाले हैं दो चम्मच तेल। तेल गरम हो जाएगा तो इसमें थोड़े से मेथी के दाने डालेंगे और आधा चम्मच काला सरसों, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, दो साबुत लाल मिर्ची डालेंगे और साथ ही हम इसमें डाल देंगे दो ढाई चुटकी के करीब हींग, थोड़े से करी पत्ता डालेंगे। और यहाँ पे एक बड़े साइज के प्याज को महीन चॉप करके डाल लिए हैं, साथ में दो हरी मिर्ची भी डाल दिए हैं बीच से कट करके चॉप करके। और थोड़ी देर हमें इसे भून लेना है, प्याज को एकदम से सॉफ्ट नहीं करना, प्याज बस फिफ्टी परसेंट भुना जाए ना तो इसमें हम लौकी डाल लेंगे चॉप करके। साथ ही हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर और टेस्ट के अनुसार नमक। तो आधा चम्मच के करीब हम हल्दी पाउडर डाले हैं, इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर कवर करके हम इसे पका लेंगे। तब तक आप इसे पका लीजिए जब तक लौकी अच्छे से पक ना जाए। तो बीच-बीच में आप इसे चलाते रहिएगा, चेक करते रहिएगा और गैस का फ्लेम कम ही रखिएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं लौकी बहुत अच्छे से पक भी गया है, भुना भी गया है। तो अब इसमें हम डाल देंगे मसाले जो पीस के हम तैयार किए थे। तो पूरे मसाले हम यहाँ पे इसमें डाल लेंगे। मसाले डालने के बाद हम इसे थोड़ी देर और कवर करके पका लेंगे। तो पहले इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं, फिर कवर करके थोड़ी देर पका लेंगे ताकि ये जो मसाले हैं ना इसका फ्लेवर सब्जी में अच्छे से आ जाए। तो दो ढाई मिनट आप इसे ढक के फिर से पका लीजिए। और यहाँ पे करीब दो ढाई मिनट हो चुका है। तो बस सब्जी तैयार है, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे हम डाल देंगे इसमें ढेर सारा कटे हुए धनिया का पत्ता और फिर इसे भी हम मिला लेंगे। और बस तैयार है हमारा साउथ इंडियन तरीके से lauki fry. एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी ये बनके तैयार होता है। तो हम इसे सर्व कर लेंगे और आप इसे किसी के साथ भी खा सकते हैं, सबके साथ ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये recipe. अगर recipe आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके।
वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें बता दीजिए ताकि हम उसे सुधार सकें। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी recipe के साथ।